सामंतवाद क्या है? थोड़ा सा और इसे समझने की कोशिश करें। पहली बात तो जान लें, भूमि से जुड़ी हुई व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था, जिसमें भूस्वामी मात्र केवल भूमि का ही स्वामी नहीं होता, बल्कि उस भूमि में रहने वाले लोगों का भी स्वामी रहता है। और यदि उस भूमि में रहने वालों का स्वामी है, इसका मतलब भूमि में, उसकी भूमि में रहने वाले लोग उस स्वामी के दास हैं। तो सामंती व्यवस्था में दास प्रथा भी रहती है। सामंतवाद में ये बात तय है कि हम एक निश्चित परिभाषा नहीं दे सकते उसकी, क्योंकि ये वाद, ये विचारधारा, ये सामाजिक शैली यूरोप के अंदर ही अलग अलग जगहों में अलग अलग रूप में थी, लेकिन इन सब में एक चीज कॉमन थी, वह था भूमि से संबंध, वह था भूमि स्वामित्व। इतना निश्चित है कि भूमि वितरण पर आधारित ये एक सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था है। इसके केंद्र पर, व्यवस्था के केंद्र पर भूमि है। इसमें समाज का शक्तिशाली वर्ग जो होगा, जो भूस्वामियों का होगा, वह कमजोर वर्गों के लोगों की रक्षा करने का जिम्मा अपने ऊपर लेता है। कमजोर वर्ग शक्तिशाली वर्ग की सेवा करने को स्वीकार होता है, स्वीकार करता है। इस प्रकार दोनों के बीच में एक तरीके की संधि रहती है। सुरक्षा की गारंटी कमजोर वर्ग को और उसकी एवज में कमजोर वर्ग द्वारा शक्तिशाली वर्ग के प्रति समर्पण। सामंतवाद में मूलतः या विशेष रूप से तीन चीजें जुड़ी हुई हैं। पहला, जागीर अर्थात जमीन, प्रॉपर्टी। दूसरा, सुरक्षा, जिसका मैंने अभी जिक्र किया, जिसे हम कह सकते हैं प्रोटेक्शन। और तीसरा है संप्रभुता। भूमि और प्रोटेक्शन को समझने के बाद हमें संप्रभुता को समझना होगा। संप्रभुता अर्थात होता है सॉवरेंटी, और सॉवरेंटी का अर्थ होता है अपने क्षेत्र से जुड़े हुए किसी भी मामले में निर्णय लेने के लिए पूर्ण रूपेण स्वतंत्र। जो भी उस क्षेत्र में सत्ता में है, जो भी इस क्षेत्र में सबसे ऊपर है, वह इस बात के लिए स्वतंत्र है कि उस क्षेत्र के अंदर रहने वालों के लिए या उस क्षेत्र के अंदर के किसी भी मुद्दे पर वो जो सर्वोच्च सत्ता है वह किसी भी तरह का निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है। उसे किसी और के प्रति, किसी और की ओर नहीं देखना पड़ेगा। भारत एक संप्रभुता संपन्न देश है, अर्थात भारत के राष्ट्रपति, भारत की सरकार देश के हित में जो भी निर्णय लेना चाहे, उचित समझती हो तो ले सकती है। उसे किसी अन्य देश की ओर देखने की ज़रूरत कतई नहीं है। ना ही कोई देश उसके राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री या सरकार पे किसी तरह का दबाव बना सकता। हमारी सरकार पूर्ण रूपेण सर्वोच्च और स्वतंत्र है। यही सार, यही कहलाती है संप्रभुता। तो सामंतवाद के तीन फीचर थे। संपत्ति से जुड़ा हुआ मामला, समाज, कमज़ोर वर्गों को संरक्षण और जो सत्ता है, सर्वोच्च है, भूस्वामी, जागीर का मालिक जिसे सामंत कहते थे, वह संप्रभुता संपन्न है। तो इस प्रकार सामंतवाद, जिसे हम फ्यूडलिज्म भी कहते हैं, मैंने बताया। फ्यूडलिज्म वो है, वो एक तरीके से एक जर्मन शब्द से बना है, फ्यूड। और इसका भूमि का टुकड़ा। तो इस प्रकार फ्यूडलिज्म एक ऐसी व्यवस्था है, एक ऐसे समाज की ओर इशारा है, जहाँ ज़मीन से जुड़े हुए लोग केंद्र बिंदु पर हैं। और ये व्यवस्था इस काल में जिसका हम अध्ययन कर रहे हैं, फ्रांस में, उसके बाद फिर इंग्लैंड में, जबकि थोड़ा रूप बदला था, और उसके बाद फिर दक्षिणी इटली में विकसित हुई। मैंने आपको पूर्व में बताया कि इसका जो स्वरूप है, वो हर देश में बदलता रहा और इसीलिए उसे एक उचित तरीके से हम परिभाषित नहीं कर सकते। लेकिन ये तय है कि इस व्यवस्था में जागीर, संरक्षण और संप्रभुता जुड़ी हुई है। सामंतवाद भूमि की बात करें तो इस पर आधारित जो पिरामिड है, इस पिरामिड में सबसे ऊपर कौन है? राजा। एक ऐसी राजनीतिक व्यवस्था जिसके शीर्ष पर राजा और सबसे नीचे हैं वे बहुत सारे कृषक, किसान, जो भूमिहीन दास की तरह थे, या कुछ तो कृषक और कुछ भूमिहीन दास, वासल। राजा की भूमि को छोड़ दें तो राजा की भूमि को छोड़ने पर बाकी जो ज़मीन है बड़ी बड़ी जागीरों या जमींदारियों में विभक्त बटी हुई थी।
प्रत्येक जागीर का एक स्वामी होगा, जो सामंत कहलाएगा या सरदार होगा या जागीरदार होगा। और वो जागीरदार जो है, वह अपने क्षेत्र के दुर्ग में या महल में रहेगा। और ये महल या दुर्ग उस क्षेत्र के किसी एक ऊँचे टीले पर बना होगा। ये तो हो गए बड़े सामंत, क्योंकि मूलतः ज़मीन जो है वो बड़े बड़े क्षेत्रों में विभाजित थी, जो राजा की नहीं होती थी उसकी। बड़े सामंतों के नीचे राजा सबसे ऊपर, फिर बड़े सामंत, उसके नीचे आते थे छोटे सामंत, अर्थात छोटी छोटी जमीनों के मालिक, जिन्हें हम असामी भी कहते हैं। साधारण जनता और सामान्य कृषक इन छोटे सामंतों की सेवा करते थे, इन बड़े सामंतों की सेवा करते थे और भूमि प्रयोग के एवज में ये कृषक लगान देते थे। भारत में जैसी जमींदारी व्यवस्था से आप वाकिफ हैं, इसी तरह की कुछ तरह की व्यवस्था वहाँ थी। शब्दों में थोड़ा बदलाव है और अलग अलग क्षेत्रों में थोड़ा थोड़ा अंतर है। भारत में जहाँ हम जमींदारों द्वारा किले बनाए जाने का ज़िक्र नहीं सुनते, यूरोप में किले बनाने की प्रथा थी, दुर्ग बड़े बड़े महल। लेकिन बाकी कुछ कमोबेश एक जैसा ही है। तो यदि हम यूरोप की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर इन किसानों के द्वारा भूमि के उपयोग की एवज में कर अदायगी की जाती थी और इस प्रकार शोषण होता है, शोषण बढ़ता है और उच्च वर्ग जो है वो धीरे धीरे निम्न वर्ग को और शोषित करता चला जाता है और उसे अपना अधिकार समझने लगता है। और इस अधिकार की समझ की परिणति दास प्रथा की शुरुआत के साथ होती है। सामंत व्यवस्था जब आई और सामंत लोग अपने अपने जागीर के जागीरदार बने, भले ही वे बड़े बड़े क्षेत्र क्यों ना हो तो उसने क्या किया? उसका परिणाम ये हुआ कि सामंतों के बीच में अपने क्षेत्र की सीमाओं को लेकर झगड़ा होने लगा। सामंतों के बीच में अपने अपने क्षेत्र की सीमाओं को बढ़ाने के लिए झगड़ा होने लगा और इस प्रकार बहुत सारे युद्ध होते हैं। युद्ध को बहुत बढ़ावा मिलता है। हर सामंत अपने लिए अब सेना रखने लगता है और इस प्रकार थोड़ा और ज़्यादा शक्तिशाली हो जाता है। अपनी जागीर को बढ़ाने के लिए ये लोग जब तक सेना का प्रयोग करें, कई सामंत तो ऐसे निकले जो राजा से भी ज़्यादा शक्तिशाली हो गए। और जैसा मैंने प्रारंभ में कहा कि उस काल में सम्राट या केंद्रीय सत्ता जो थी वो कम शक्तिशाली थी। और शायद क्योंकि वो लोग कम शक्तिशाली थे, इसकी परिणति मज़बूत या ताकतवर सामंती व्यवस्था के रूप में होती है, ताकतवर सामंतों के उदय के साथ होती है। इसके अलावा हम देखते हैं कि सामंती व्यवस्था के कारण कई शक्तिशाली देश उनका आविर्भाव हुआ। साधारण जनता शोषण की शिकार होती चली गई और लगातार लड़ाइयाँ, सेना, सैनिक, हथियार, सुरक्षा, इनके मद्देनज़र उद्योग धंधों का विकास नहीं हुआ। और जब इनका विकास नहीं होता है तो जनसाधारण जो है वो जीवन यापन के लिए खेती पर निर्भर करती है। और खेती अर्थात ज़मीन पर निर्भर करती है। और ज़मीनें थी जागीरदारों की, ज़मीनें थी सामंतों की। तो इस प्रकार समाज का एक बहुत बड़ा तबका किसानों के रूप में या भूमिहीन किसानों के रूप में इन सामंतों पर निर्भर हो जाता है और निर्भरता अर्थात शोषण, बढ़ता शोषण और सामंतों का इन पर बढ़ता नियंत्रण भी। थोड़ा हम फ्रांस और इंग्लैंड की ओर झांके। गॉल, जो पहले रोमन साम्राज्य का हिस्सा था, इस नक्शे में देखिए, आधुनिक फ्रांस ही एक तरीके से गॉल ही था। और ये जो क्षेत्र है गॉल, उसकी स्वयं की अपनी विस्तृत तट सीमाएँ हैं, पर्वत हैं, पर्वत की श्रृंखलाएँ हैं, लंबी लंबी नदियाँ हैं, वन क्षेत्र हैं, मैदानी क्षेत्र हैं और कृषि संबंधित या खेती करने के लिए पर्याप्त मैदान भी हैं। दूसरे शब्दों में फ्रांस की जो भौगोलिक स्थिति है वो अपने में स्वयं में एक परिपूर्ण देश है संसाधनों की दृष्टि से। फ्रांस के बाजू में एक क्षेत्र है जो बाद में जर्मनी कहलाता है। जर्मनी जैसे एक राष्ट्र के उदय के पूर्व यह क्षेत्र छोटे छोटे क्षेत्रों में बटा हुआ था। इस क्षेत्र की एक प्रजाति थी, एक जनजाति जिसे हम कहेंगे, जिनका, जिन्हें फ्रैंक्स कहते हैं, F R A N K S. इन्होंने गॉल को अपना नाम दिया, क्योंकि बाद में ये लोग कब्जा करते हैं।
काफ़ी सारे फ्रैंक्स वहाँ जाकर कब्जा करते हैं, रहने लगते हैं। तो अपनी भाषा में, चूँकि ये फ्रैंक थे, उन्होंने उस क्षेत्र को गॉल से बदलकर फ्रांस बना दिया। छठी सदी में ये प्रदेश जो है वो फ्रैंकिश और आ, फ्रांस के ईसाई राजा द्वारा शासित था। फ्रांसीसियों के चर्च के साथ बड़े घने संबंध को हम आगे पढ़ेंगे, जो पोप द्वारा राजा चार्लमेन से समर्थन प्राप्त करने के लिए उसे सम्राट का ताज दिया जाता है। रही इंग्लैंड की बात, तो इंग्लैंड को आप देखेंगे तो उसके ऊपर एक छोटा क्षेत्र है स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड द्वीपों का एक तरीके से समूह है और सकरे जल मार्ग से जुड़ा हुआ है। एक सकरे जल मार्ग के उस पार, या बल्कि सकरे जल मार्ग से टूटा हुआ है, तो सकरे जल मार्ग के उस पार स्कॉटलैंड दिख रहा है, द्वीपों का समूह। ग्यारहवीं सदी में फ्रांस के एक प्रांत नॉर्मैंडी के राजकुमार द्वारा जीत लिया जाता है। एक और जहां यह काल नौवीं से सोलहवीं शताब्दी का है यह अध्याय, दूसरी ओर यह अध्याय जर्मन, फ्रेंच और इंग्लैंड और उसके साथ ही साथ इटली के आसपास घूमता है। उसके साथ ही अध्याय जमीन और जमीन से जुड़ी हुई व्यवस्था की ओर हमें ले जाता है। थोड़ा इस काल में हम थोड़ा फ्रांस के इतिहास को जरूर देख लें, संक्षिप्त में ही सही, इसमें विस्तार से जाने की जरूरत नहीं है, पर आपको मालूम होना चाहिए कि आठ चार सौ इक्यासी ए डी में, एनो डोमिनी चार सौ इक्यासी में क्लोविस फ्रैंक लोगों का राजा बनता है। और फ्रैंक लोग कौन थे? जर्मनी से आए थे। चार सौ छियासी में क्लोविस और फ्रेंच ने उत्तर गॉल पर अभियान किया और अपना विजय अभियान प्रारंभ किया। चार सौ छियानवे में क्लोविस और फ्रैंक लोग धर्म परिवर्तन करके ईसाई बनते हैं। अब ये यहाँ से ईसाई धर्म की शुरुआत इस क्षेत्र में हम देखते हैं, प्रादुर्भाव। 714 वर्ष जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें चार्ल्स मार्टल राजमहल का मेयर बनता है। मार्टल का पुत्र पेपिन फ्रैंक लोगों के शासक को हटाकर स्वयं शासक बनता है सात सौ इक्यावन में और एक अलग वंश की स्थापना करता है। मार्टल का पुत्र पेपिन फ्रैंक लोगों को हटाने में सफल होता है और इस प्रकार फ्रैंक लोग हट जाते हैं और जर्मन लोगों का एक तरीके से हम कह सकते हैं प्रादुर्भाव जो था, शुरुआत थी, वो कम होती है। और एक अलग वंश की स्थापना होती है। विजय अभियानों से ये जो राज्य है वो दुगना हो जाता है, फ्रांस का राज्य। सात सौ अड़सठ में पेपिन के स्थान पर चार्लमेन आता है। चार्लमेन इस काल का सबसे प्रसिद्ध शासक है और इसीलिए इसे चार्ल्स महान भी कहते हैं। चार्ल्स मेन की स्पेलिंग आप देख लें, मेन विशेषकर इसकी स्पेलिंग बिल्कुल अलग है, उसको ध्यान में रखें। और इसका उच्चारण भी लोग अलग-अलग तरीके से करते हैं, पर यदि हम हिंदी में बोलें तो चार्ल्स महान इसे कहा जा सकता है। 800 में पोप लियो, जो ईसाइयों का सबसे बड़ा धर्मगुरु माना जाता था, जो रोम में बैठता था, रोमन सत्ता जिसके पास थी, वह क्या करता है, चार्लमेन को पवित्र रोमन साम्राज्य का ताज पहनाता है। दूसरे शब्दों में उसे मान्यता देता है कि जो रोमन साम्राज्य पूर्व में था, विघटित हुआ और जिसको पुनर्स्थापित करने का प्रयास हो रहा है, उसके शीर्ष पर जो बैठा हुआ है वह रोमन सम्राट कहलाएगा और मान्यता के रूप में पोप के द्वारा उसे ताज पहनाया जाता है, मुकुट पहनाया जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि पोप या चर्च, क्योंकि चर्च का मुखिया पोप है, तो चर्च, धर्म, पोप एक ओर और दूसरी ओर राजसत्ता, इन दोनों के बीच में बहुत गहरे संबंध हो जाते हैं। एक दूसरे के प्रति झुकाव कहना चाहिए, एक दूसरे के प्रति सम्मान कहना चाहिए, इसकी शुरुआत यहाँ से देखते हैं। धर्म और राजनीति बहुत निकट आती है। दुर्भाग्य से 840 में नॉर्वे से एक प्रजाति का बारंबार अटैक होता है, हमला होता है, जिसे वाइकिंग कहते हैं। ये एक संक्षिप्त में चार सौ इक्यासी से 800 तक का इतिहास है।